दस तक यह कहानी मुकेश के साथ घटी एक सची घटना पर अधारित है क्योंकि इस घटना के बाद मुकेश की पूरी जिंदिगी बदल गई इस घटना का असर मुकेश पर इतना पड़ा की अगर वह इसे याद भी कर लेते हैं तो गहरे सदमे में खो जाते हैं शायद मुकेश पूरी जिंदिगी में उस रात को न भूल पाए और अब आगे की कहानी हम मुकेश जी के ही सब्दों में जारी रखेंगे नमस्कार मेरा नाम मुकेश पांडे है और मैं यूपी के सुल्तान पूर जिले के एक छोटे से गाउं में रहता हूँ गाउं में तो खैर हमारे परिवार के दादा दादी चाचा चाची लोग ही रहते हैं में मेरे माता पिता भाई हम सब दिल्ली में ही रहते हैं साल में एक या दो बार हम पूरे परिवार के साथ गाओं जरूर जाते हैं वैसे मैं आपको यह घटना जो बताने जा रहा हूँ यह मेरे साथ तब घटी थी 2016-08 मार्च जब हम गाओं से वापस अपने घर दिल्ली जा रहे थे हमें दिल्ली के लिए ट्रेन लखनाव स्टेशन से ही पकड़नी थी और शाम को लगभग साथ बजे ही स्टेशन पर पहुच गए हमारी ट्रेन राद दस बजे की थी मैं और मेरे पिता जी माता जी और मेरे बहन भाई हम सब स्टेशन के प्लैटफोर्म पर ही बैठे थे हम लोगों ने वही खाना वगेरा सब खाया और ट्रेन का इंतिजार ही कर रहे थे मैं प्लैटफोर्म पर इधर उदर घूम रहा था मैंने देखा एक लड़की फ्लैटफोर्म की एक बैंच पर अकेले ही बैठी हुई थी और वो मुझे ही देख रही थी उसको देखकर मुझे बड़ा ही अजीब लग रहा था पर मैंने इस बात पर ज़्यादा कोई ध्यान नहीं दिया और जहां मेरे घर के सबी लोग बैठे थे उसी तरफ जाने लगा प्लैटफोर्म पर भीड बहुत थी और मुझे भीड में थोड़ी बहुत बेचानी भी मैसुस होती है इसलिए मैं फोन पर किसी से बात करता हुआ ही चल रहा था कि तभी मुझे लगा कि किसी ने मेरे कंदे पर हाथ रखा हो मैं रुक कर तुरंट पीछे पल्टा पर अब मेरे पीछे कोई नहीं था मैंने सोचा इतनी भीड है और इसी भीड में से ही किसी का हाथ मेरे कंदे पर पढ़ गया होगा इसलिए मैं जाकर वहीं बैठ गया जहां मेरे परिवार के सब लोग बैठे थे और थोड़ी देर में हमारी ट्रेन भी आ गई जिसमें हमें बैठ कर दिल्ली जाना था और ट्रेन आते ही पूरे स्टेशन पर भाग दोड मच गई ट्रेन में बैठने के लिए और ट्रेन से भी भारी संख्या में लोग नीचे उतर रहे थे हम भी भाग कर जर्नल डबा ही ढून रहे थे और जैसे तैसे मैं और मेरे परिवार के लोग उसमें घुस्तो गए पर हमने अंदर देखा अंदर बैठने का तो सवाल ही दूर कहीं पैर रखने की भी जगह नहीं थी इतनी बुरी हालत थी उस जर्नल बगगी में और मुझे बहुत अजीब सा मैसुस हो रहा था भीड की वज़े से लेकिन मेरे पिता जी ने कहा जब ट्रेन चलेगी तो रास्ते में थोड़ी दूर जाते ही सीट मिल जाएगी बैठने के लिए और ऐसा ही हुआ थोड़ी देर में दो स्टेशन के बाद हम सभी सीट पर बैठ गए थे और लगबग बारा या साड़े बारा बज़े करीब ट्रेन में अच्छी सांती भी हो गई थी और मैं भी थोड़ी देर में जाकर उपर की सीट पर सो गया लेकिन मेरी आँख दो या धाई बज़े खुली तो मैंने देखा बुगगी में लगबग सभी लोग सो रहे थे मैं उपर वाली सीट से नीचे उतर गया मैंने देखा मेरे माता पिता और भाई भेन लोग भी सब सो रहे थे मैं बाथरूम करने के लिए वाश्रूम की तरफ गया तब ही मैंने बाहर की ओर देखा तो ट्रेन किसी स्टेशन पर रुकी हुई थी और स्टेशन पर काफी चहल पहल थी लोग इधर उधर चल रहे थे और बाहर हावा भी बड़ी अच्छी चल रहे थी इसलिए मैंने सोचा जब तक ट्रेन रुकी हुई है थोड़ी देर भाहर घूम लेता हूँ पर मेरी नजर अचानक एक लड़की पर पड़ी जो दर्वाजे पर ही खड़ी थी और वो लड़की वही लड़की थी जिसे मैंने लखनाव स्टेशन पर देखा था लेकिन मैं उसे इग्णोर करते हुए नीचे उतर गया इस्टेशन पर थोड़े आगे ही गया था तब ही मैंने देखा वो लड़की मेरे पीछे ही चल रही थी लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो पा रही थी कि मैं उसे टोकूँ लेकिन थोड़ी देर में वही मुझे हवास देती हुई बोली सुनो जरा रुको तो मैं पीछे पलटते हुए बोला जी उस लड़की ने अपनी बास जारी रखते हुए कहा आप भी इसी ट्रेन से जा रहे हैं क्या वो मुझे ना इसी स्टेशन पर उतरना था और मुझे इ इसी ट्रेन में जाना है पर मैंने देखा था ट्रेन से बहुत सारे लोग नीचे उतर स्टेशन पर घूम रहे थे तो मैंने सोचा ट्रेन यहां थोड़ा देर तक रुकेगी इसलिए मैंने फिर कहा हाँ चलो छोड़ दूँगा इतना बोलकर हम स्टेशन से बहार की ओर जाने लगे लेकिन सच बताओं तो मुझे भी उस स्टेशन पर डर लग रहा था फिर भी मैंने उस लड़की को बहार तक छोड़ने चला गया मैं यह भी सोच रहा था चलो इसी बहाने इससे दोस्ती भी हो जाएगी क्योंकि इसको मैंने लखनाओं श्टेशन पर जब देखा था तबी से यह मुझे भूत अच्छी लग रही थी मैं आगे आगे चल रहा था और वो पीछे थी हम थोड़ा सा ही आगे गए होंगे तभी उस लड़की ने मेरे कंदे पर हाथ रख दिया पर मुझे उस समय समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या रियक्ट करूं लेकिन जैसे मैंने पीछे मुड़कर उसके चहरे की तरफ देखा तो मेरे हाथ पैर कप कपाने लगे मेरी रगों में चलता खून मानों जमसा गया हो और फिर एकदम से मेरी चीख निकल गई क्योंकि मैंने देखा उस लड़की का चहरा बिल्कुल खून से लाल था आखे दोनों बहाल लटकी हुई थी और एक हाथ आधा कटा हुआ था उसके पूरे सरीर से भी खून ही खून भैरा था लेकिन उसको देखने के बाद मेरी बस एक ही चीख निकली थी और उसके बाद मेरा गलातुरंत ही बैट गया क्योंकि उस लड़की ने मेरे गले पर अपने नोकिले नाखुन गुसा दिये थे और मैंने देखा वो स्टेशन जहां अभी इतनी चहल पहल थी और लोग इधर उधर चल रहे थे अब वो सब जैसे गायब से हो गये थे अब स्टेशन बिलकुल सुनसान हो गया था चारो तरफ सिरिफ और सिरिफ अंदेरा ही अंदेरा था मैं अपने घुटनों के बल नीचे बैट गया और वह धीरे धीरे मेरा गला दवाने लगी ती मेरा चेहरा भी पसीने से तरम तर हो गया था मुझे लग रहा था अब इसी पल मेरी जान निकल जाएगी वो लड़की धीरे धीरे मेरा गला दवाने लगी थी और मेरी सांसे अब उखडने लगी थी मेरा चेहरा भी पसीने से तरम तर हो गया था मुझे लग रहा था अभी सी पल मेरी जान निकल जाएगी मैं बहुत बुरी तरह से तड़प रहा था और तड़पते हुए मेरी एक चीक और निकली तभी मेरे पापा ने मुझे तुरन पकड़ लिया और मुझे को जगाया मैंने देखा अभी तो मैं उसी ट्रेन में ही था और उपर की सीट पर सोते हुए एक खतरनाक भ्यांकर सपना देख रहा था मेरे पापन ने रुमाल से मेरा चेहरा साफ किया जो पसीने से भीग रखा था उस हलकी हलकी ठंड में भी मुझे पसीना आ रहा था मेरी धड़कने अभी भी दुगनी तरफतार से धड़क रही थी उसके बाद मेरे पिता जी ने मुझे अपने पास ही नीचे सीट पर बिठा लिया मैंने घड़ी में टाइम देखा तो रात के अभी दो ही बज रहे थे अब मैं उटकर वुग्गी के वोश्रूम में गया और मैंने अपनी आखो पर पानी के छीटे मारे और मूध होकर फिर से सीट पर बैठ गया मैंने सोचा अब जितना भी सफर बचा है सीट पर बैठ कर ही पूरा करूंगा अब मैंने सोच लिया था सोना तो नहीं है तो मैंने अब बचा हुआ पूरा सफर जागते हुए ही सीट पर बैठ कर ही काटा जब नई दिल्ली स्टेशन पर ट्रेन रुकी तो हम सभी समान उठा कर ट्रेन से नीचे उतर रहे थे तब मेरी नजर सामने वाली सीट पर पड़ी तो मैंने देखा कि वो लड़की भी उतर रही थी अपना समान लेकर जिसको मैंने लखनाव स्टेशन पर देखा था और रात में सपने में भी देखा था उसको देखते ही मानो मेरा दिल फिर जोड़ जोड़ से धड़कने लगा और मुझे एक अजीब सा डर लग रहा था मैं भी अपने घरवालों के साथ चिपक कर चल रहा था उसके बाद हम नई दिल्ली स्टेशन से बहार पैदल ही चल रहे थे किसी ओटो को देखने के लिए तभी मेरे होश फिर उड़ गए क्योंकि मैंने देखा अभी भी वो लड़की हमारे आगे आगे ही चल रही थी इस बार मैंने अपने भाई से कहा दिनेस इसे देख यह लड़की लखनाव स्टेशन पर भी बैठी थी और जिस ट्रेन में हम आए उसमें भी थी शायद उसी बोगी में भी थी जिसमें हम थे मेरी बात सुनकर मेरे भाई ने पहले तो मुझे अपने अजीव सी निगा से देखा फिर कहा कहा कौन किसकी बात कर रहे हो मैंने फिर अपने भाई से कहा अरे जो सामने जा रही है लेकिन दिनेस ने कहा भाया क्या हो गया आपको सामने तो कोई नहीं जा रहा उसके इतना कहते ही मानो मेरे होश उड़ गए क्योंकि वो लड़की तो मुझे अभी भी दिख रही थी और आश्यारे की बात तो यह है कि किसी और को नहीं दिख रही थी लेकिन थोड़ी देर में ही पापा ने ओटो कर लिया और हम ओटो में बैठकर अपने दिल्ली वाले घर पहुच गए घर पहुच कर हमने थोड़ी देर साफ सफाई करी क्योंकि घर लगबग दो महिने से गया और थोड़ी देर में मेरी आँख भी लग गई और तभी मुझे नीन में ही ऐसा मैसूस हो रहा था कि मेरे बैट पर कोई और भी लेटा हुआ है और वो बहुत जोड़ जोड़ से सांसे ले रहा है और उसने एक हाथ मेरे उपर भी रखा हुआ है मैंने तुरंत आखे खोली तो मानो मेरे होश उड़ गए और उसके साथ ही मेरे मुझे से बहुत जोड़ से चीखने की आवाज निकली और मैं बैट से कूद कर तुरंत बहार की तरब भागने लगा मैं रोता चीकता चिलाता हुआ बहार भाग रहा था बहार मेरे पापा गली में साफ सफाई कर रहे थे उन्होंने मुझे इस हालत में देखा तो तुरंत आकर पकड़ लिया पापा मुझे से पूछ रहे थे क्या हुआ मुकेस बेटा क्या हुआ लेकिन मेरे मुझे से अवाज नहीं निकल रही थी मैं बहुत डरा घबराया हुआ था थोड़ी देर में ही हमारे घर के क्या हुआ पर मेरे मुझे से बस इतना ही निकला वो लड़की अंदर है और वो मेरे कमरे पे है मेरे बिस्तर पर लेटी है वो वही लड़की है वो मैं साफ साफ नहीं बोल पा रहा था हकलाते हुए मेरे मुझे सब्द निकल रहे थे मेरे पापा और भाई भेन सभी लोग तुरंत कमरे के अंदर भाग कर गए, लेकिन उन्होंने देखा कमरे में तो कोई भी नहीं था, कमरा तो पूरी तरह से खाली पड़ा हुआ था, सबने इधर उधर भी देखा लेकिन कोई नहीं था, ना ही कोई बहार भी जा सकता था, क्योंकि घर के चारो तरफ बॉंडरी देखा होगा, रात में भी डर गए थे, इतना लंबर सफर करकर आए हैं हम लोग, सब ठक गए हैं, इसलिए तुमें कोई बहार हुआ है, नींद में तुमने सपना देखा होगा, कोई मम्मी, पापा, भाई, भेहन सब यहीं कह रहे थे, कि मुकेश तुमने कोई सपना ही दे लेकिन मैं अभी भी भहुत धेशक में था, क्योंकि मुझे पता था मैंने अभी तो कोई सपना नहीं देखा है, क्योंकि यह सपना तो नहीं हो सकता, जब मैं बैट से नीचे कूदा, तब भी वेने देखा वो लड़की बैट पर लेटी हुई थी, जो पहले लखनौ स्टे ट्रेन में सपना देखा था, और जब हम दिल्ली स्टेशन पर उतरे, तब भी वही लड़की उसी ट्रेन से नीचे उतरी थी, आश्चारे की बात तो यह थी कि वो लड़की मेरे सिवा किसी और को नहीं दिख रही थी, यही सब सोस्ते समस्ते, धैसक के साय में पूरा दिन खतम हो गया, और रात को जब सब लोगों ने खाना खाया और अपने अपने कमरे में सोने को चले गए, और मैं भी अपने कमरे में चला गया, मैंने कमरे का दरवाजा बंद करा और बैट पर लेटा ही हुआ था, कमरे में लाइट भी जल रही थी, मैं अपने फोन में कुछ क पाम कर रहा था लगवग एक घंटे बाद यानि समय 11 या साड़े 11 हो रहा होगा तब मैंने सोचा अब लाइट बंद करके सो जाता हूं मैं बैट से उठा ओर लाइट बंद करने के लिए गया तभी मैंने सुना कोई मेरे कमरे की खिड़की बजा रहा है खिड़की बजाने की आवाज बड़ी जोर जोर से आ रही थी मैंने तुरंत खिड़की की तरफ देखा तो फिर मेरे होश उड़ गए मेरे रगों में चलता खून जमसा गया तभी मेरी एक चीखने की आवाज निकली क्योंकि मैंने देखा बाहर वही लड़की खिड़की बजा रही थी वो अप को बिखरे हुए थे मेरी नजर उस पर ही थी और मेरे हाथ में मोबाइल फोन भी था मैंने तुरंत अपने पापा को फोन करा और कहा पापा मुझे डर लग रहा है वो बहार आ गई है अब वो मेरे कमरे के भार खड़ी है मैंने इतना ही बोला था और मेरे पापा ने भी दे पापा से लिपट कर रोने लगा मेरे पापा ने कहा कहा कोई तो नहीं है यहां कोई नहीं है मैंने फिर कहा पापा से बहार है देखो खिड़की के पास आपने बहार खिड़की की तरफ लेकिन मेरे पापा ने जैसे ही खिड़की के बहार की तरफ देखा तो उन्हें वो नज नहीं आ रही थी और मैं भी उस समय पापा के साथ ही खड़ा था और वो मुझे अभी भी साफ साफ दिख रही थी लेकिन अश्चादे की बात तो यह है जब मैं कमरे के अंदर था तब मुझे वो बड़ी विच्ट्र हालत में दिख रही थी उसका हाथ कटा हुआ था खून से तरम्तर थी लेकिन बहार बिल्कु सही और बिल्कुल ठीक ठाक खड़ी हुई अपनी ड्रावनी मुस्कान लिये मुझे देख रही थी तबही मैंने अपने पापा से कहा पापा यह मार देगी मुझे यह नहीं छोड़ेगी मुझे अब मेरे पापा ने मुझे समझाते उसके बाद पापा मुझे अपने साथ नीचे बरांडे में ले आए अब घर के सबी लोग भी जाग चुके थे मम्मी पापा भाई भेंस सब लोग थे मेरे साथ बरांडे में लेकिन मैं जोड जोड से रो रहा था बस एक ही बात कह रहा था वो मुझे मार देगी अब वो नही चोड़े की मुझे अब घर के सब लोग मेरे पास ही बैठे हुए थे और सब मुझे समझाते हुए कह रहे थे कोई नहीं है यहां कौन तुमें मारेगा मुकेस हम है यहां कोई नहीं मार सकता तुमें और कुछ भी नहीं है ऐसा क्या हो गया मुकेस तुमें उसके बाद सब ने बरांडे में एक चारपाई रखी हुई थी सब ने मुझे उसी पर लेटा दिया लेकिन वो लड़की मुझे मेरे सिरहाने के सामने खड़ी फिर दिख रही थी और मुझे वो ड्रावनी मुस्कान लिये घुर रही थी और मैं अपनी मम्मी पापा सब को कह रहा था यहे देखो यही खड़ी है लेकिन किसी को मेरी बात पर यकिन नहीं हो रहा था क्योंकि वो और किसी को भी दिख नहीं रही थी और सब यही कह रहे थे किसी चीज से डरा होगा मुकेश इसलिए मुकेस को ऐसा वहम हो रहा है पर अभी तक जो लड़की मेरे सिराने के पास खड़ी थी अब वो मेरे सीने पर आकर बैठ गई और अपने लंबे लंबे नाखुन मेरे गले में गुसाने लगी अब मेरी चीख ने चिल्लाने की आवाज बहुत तेज हो चुकी थी मेरे गले से बहता खुन देखकर घर वाले बहुत डर गए थे और मेरी मम्मी भी रोने लगी थी और पूरे घर में धहशक का महुल हो गया लेकिन मेरे पापा ने शायद किसी को भेज दिया था घर से थोड़ा दूर एक तांत्रिक बाबा रहते हैं जो भूत प्रेत में थोड़ा रुच्ची रखते हैं और ऐसी चीजों को जानते भी हैं हमारे पडोस के एक भैरो बाबा को लेकर घर उसी समय पहुच गए थे बाबा ने बरांडे में कदम रखते ही घर के सब लोगों को कहा सब दूर हट जाओ इस लड़के के पास अभी कोई मत खड़े रहना सब दूर हो जाओ बाबा ने मेरे उपर गंगा जल छिड़का या कुछ और यह तो पता नहीं और उसके बाद बाबा जोर जोर से मंतर यह मुझे पसंद आ गया है और मैं भी इसे पसंद हूँ इसलिए मैं इसको ले कर जाओंगी बाबा ने मंतर पढ़ते पढ़ते जोर से कहा कौन है तू बोल कौन है तू कहा से आई है शायद वो मेरे अंदर परवेश कर चुकी थी इसलिए मेरे मूँ से अपने आप भी कहा रही था इसको मैंने देखा और यह मुझे पसंद आ गया और मैं भी इसको पसंद हूँ इसलिए अब यह सिर्फ मेरा है और मैं इसको ले कर झांगी बाबा शायद समझे थे कि यह क्या है और कौन है इसलिए बाबने कहा अच्छा डायन है तू अभी बताता हूं लकडिया वगेरा लाकर तुरंत वहां आग जलाई बरांडे में बावा ने एक लोहे के सरीय को जलाकर बिलकुल लाल कर दिया और कहा तू अभी प्यार से छोड़ कर चली जा वर्ना तुझे इसी अगनी में भसम कर देंगे हम लेकिन मेरे मूँ से बड़ी भ्यांकर रवाज निकल रही थी वो कह रही थी चाहे कुछ भी हो जाए मैं इसको लिये भीना नहीं जाओंगी यहां से क्योंकि यह मुझे पसंद आ गया है और मैं भी इसको पसंद हूँ उसकी बात सुनकर बावा ने कहा चल ठीक है उसके बाद बावा ने वो गरम सरीय जलाकर मेरे पैर के तलवे पर लगा दी मुझे उस गरम सरीय का असर थोड़ा सा भी नहीं हो रहा था तभी मैंने देखा और उस समय सब लोगों ने देखा कि वो डायन वही पर सब के सामने आ गई और उसने गुस्से में कहा ए तांत्रीक छोड़ दे मुझे सबसे पहले तुझे ही मारूंगी फिर इन सब को वरना हड़ जा मेरे रास्ते से मुझे तुम सब से कोई लेना देना नहीं है मुझे बस यह लड़का चाहिए फिर बावा ने कहा अभी मैं तुझे इसी में भसम कर दूँगा नहीं तो अभी भाग जाए आ से और कभी लोटकर मताना बावा ने इतना कहा और मंत्र पढ़ने लगे और अगनी में कुछ डालने लगे तब ही उसके रोने चीखने की अवाज बढ़ गई और उसको भागते हुए अब सब लोग देख रहे थे उसके बावा ने बताया कि वो एक डायन है मीरा नाम की बावा ने फिर अपनी बात जारी करते हुए कहा पहल उसके चहरे को चाकू से पूरी तरह से काट दिया और उसका एक हाथ काट कर उसके पूरे सरीर में चाकू से जखम करके मार दिया और तड़पते हुए मीरा ने अपनी जान दे दी थी बावा उसे देखते ही उसकी सारी कहानी समझ गए थे बस उसके मूँ से ही सुनना चाह रहे थे बावा ने फिर कहा मुकेस ने इसको देखा होगा और इसको वो अच्छी लगी होगी और उसे भी मुकेस पसंद आ गया अगर तुम लोग थोड़ा और देर कर देते मुझे बुलाने में तो शायद आज यह है मुकेस की जान ले लेती और यह है उसे अपने साथ ले उसके बाद बाबा ने मंत्र पढ़कर ताबिज बनाई और मेरे गले में डाल दी और एक धागा हाथ में भान दिया फिर कहा अब ऐसा कुछ नहीं होगा इतना कहकर बाबा तो चले गए पर मैं उसी धहसक में उस रात तो क्या कई रातों तक नहीं सो पाया और मैंने उसके बा आज मेरी रूप फिर काप रही है आज भी मैं उस धहसक में हूँ